क्या आपने कभी एज़ते हैं तुरलब है कि चुनिंदा लोग ही इसको देख पाते हैं करने जाता है शायद आप इसको देख कर समझ गए होंगे ये एक ऐसा पक्षी है जिसका चेहरा उल्लू की तरह दिखता है लेकिन इसका रण दोते की तरह हरा है म्यूजिलेंड के घने जंगलों में पाया जाने वाला ये पक्षी दोतों की प्रजाती में सबसे ज़्यादा खारी पक्षी माना जाता है उनकी लंबाई करीब 25 इंच तक होती है काकापो की खार बाद ये है कि ये पक्षी उड़ता नहीं है बलकि फुदत फुदत कर चलता है जिसकी बजह से ये ज्यादा जर्शिकारियों का खाना बनता है इस वक्षी का फुदक कर चलना ही एक कारण है जिसकी बज़र से इनकी संख्या लगवग्द 211 की बची है दोजे लेह की सरकार इन पक्षियों को रचाने के लिए कई तज़र की प्रोग्राम्स चलाती रही है इस वक्षी का फुदक करते है ताके लोगों को अगर भुद खाएल खावर को दिखाए लेता है तो इसका इलाज कराते है ताकि इसे ठाना और फानी भी देखे है नमो जाए ज्यूनिल फ्राइटलेस ग्रीप भी कहा जाता है कामे और शफिर रण के साथ लालाकों में इस पक्षी को आसानी से पहचाना जा सकता है लेकिन इस पक्षी के दर्शन मिलबाना काफी दुरलब है इस पक्षी को देखना कितना दुरलब है इसका अंदाजा आबित बात से ही रजा सकते है कि इसकी आवाली अब 250 से भी कम बची है स्यादा दर पर्शिन मध्य पेरू की जूनिन लेक में पाए जाने वाले जूनिन ग्रीब लेक्स में रहना ही पसंद करते हैं और समुंद्र के किनारे कम ही मिठते हैं जूनिन ग्रीब की इस दुरलब प्रचाथी को बचाने के लिए सरकार विशेश रूच से जूनिन जील में कई तरह की पहल करती रहती है इसके अलाबा इस जील में शिकार करने और मचली पकड़ने पर भी रोख है ताकि गुरलब रजाती के स्ट्यूलिंग रीव को फिलुप्ट वोने से बचाया चा सके आगे बहनने से पहले चैनल को सब्स्क्राइब जरूर कर ले और देखते रहे ऐसे ही और भी इंटेस्टिन वीडियो तो चलिए अब चलते है नमबर आठ की तरफ नमबर एग सुपोब गायबर्ड दुनिया के सबसे नुराले और सुन्दर पक्षियों में से एक है और स्मेलिया में पाया जाने वाला ये लक्षी अपनी वादी सारी खासियतों की वज़र से देमस है जिसमें से एक है इसकी नमदी पूच दूसरा है एकी नादर करने की कला और दीतरा है गाना गाना शायद आप पोच रहे होगी कि नादर करना और गाना गाना तो दोटे का काम है तो कहीं ये दोटे की सजाथी में से एक तो नहीं लेकिन जहां आप गलग है ये उत तरह का पक्षी है तो थोड़ा दोड़ा दोटर की तरह दिखाई देता है इस पक्षी को ज़्यादा तर गाना गाते हुए ही देखा जाता है लेकिन शायद अपनी इसी कला की वजह से सुपर्ब रायर बर्ट अब संकट में है और इनका नाम आयू से इनकी रेटनिस में आ चुका है क्योंकि जब ये पक्षी गाना गाता है तो शिकारी को इस तक पहुचने में असानी होती है साथ ही इस पक्षी के धीरे-धीरे विलुक्त होने का कारण ये भी है कि ये ज्यादा तर जमीन पहरेंपे है इसकी वजह से ये मनुश्य की कारियों के नीचे तक पहुचने है नमबर सेवेट ओरेंज बेली पैरेट ओरेंज बेली पैरेट इस पूरी प्रद्वी पर सबसे नाया पक्षियों में से एक माना जाता है तीले, भरे और ओरेंज कलर के इन दोतों को ओरेंज बेली पैरेट इस नीए कहा जाता है क्योंकि इनके पेट वाली जगव बर ओरेंज कलर गोटा है इस खास दोते की लंबाई लगबग 20 सेंटिमिटर तक होती है ये ओरेंज बेली पैरेट दूजरे पैरेट से पाथ करने के लिए एक बरगी बजिंग साउंड का इस्तिमाल करते है ज्यादा तर तरसमानिया में पाया जाने वाला ये पक्षी सग्यों के मौसम में अक्षणी पूरी ऑस्टेलिया में अपना समय मिताते है इस वक्षी इतना खत्रे में है कि IUCN ने इस पक्षी को अपनी रेटनिस में डाल दिया है अगर आप इस कलरफूल सोते को देखना चाहते है तो इसका दुरलब दर्शन आपको किंग आइलेंड, लेक विक्टोरिया और मड आइलेंड पर हो सकता है दैसे तो ये पक्षी पूरा काले रंका होता है लेकिन उसकी गर्दन के नीचे चमकीला नीना रंग भी होता है जिसको ये डांस करते वक्त पूरी तरग खोल देता है और काफिस उलर दिखाई देता है इस प्रजाती के मेल पक्षी फ्रीमेल पक्षियों को लुभाने के लिए अपने पंक खोल कर दांस करते हैं और अपनी इसी कला के लिए ये फेमस है इस प्रजाती के मेल और फ्रीमेल पक्षी बहुत अलग दिखाई देते हैं लेकिन बेल पक्षी ज्यादा आक्तरशक होते हैं यू गिनी में पाए जाने वाले इस पक्षी की प्रजाती काफी देजी से हट लगी है जिसकी वजह से इनको देखाना काफी भुश्टी लेकिन दुरलब प्रजातियों में से एक है ये नौर्टमारिका का सबसिर बड़ा पक्षी है जिसको ग्राउस बड़ के नाव से भी जाना जाता है एक अडल्ट मेजर सेज ग्राउस में पंजे से लेगल पंग तर सब रिछ भुखीदा होता है हरके भीर और काले रंग के दिखने वाले इस पक्षी का आगी का भाग दुर्शे पक्षियों से काफी अलग होना है सन 2000 तक दे ग्रेटर सेज ग्राउस को ग्राउस बड़ की कहा जाता था लेकिन इसके बाद इनकी एक खार प्रजाती बड़ाई गई जिसको दे ग्रेटर सेज ग्राउस नाम दिया गया अगर आप इस ग्रेट पक्षी के दर्शन करना चाहते हैं तो नौर्थ अमारिका में ये संबब है और जब आप इस पक्षी के दर्शन करके वापस आए तो हमें कॉमेंट करके ज़रूर पताएं पर आपका इक्सपीरियंस ऐसा रहा Christmas Island प्रिगेट ज़र तो नहीं लगते लेकिन मोला पक्ष़ों की प्रचाती हुए सदूर आते है ये खास किसन के पक्षी बादे और प्रज़ estasad और थूले रक्षों होते है अपने लार रंग वाले हिस्से को पूरी तरफ बुना लेते है ये बक्षी शिकार करने के लिए अपनी बड़ी चोचता स्टुराल करते है अगर बाद की जाए उनके बजल की तो ये गेड़ इनलो तक के हो सकते है और साइज लगबग 45 इंच तक बढ़ता है इस प्रजाती में दीमेल गर्ड्स, बेल गर्ड्स से खोड़ी पड़ी होती है बजल के मौसम और वाइनिंग की बजल अप्राउन पिजल इसमें रखा गया है क्योंकि इसके सर पर एक बहुती खुद्सूरत प्राउन होता है जैसे च्मीन विक्टोरिया के सर पर दाज होता है उसी तरह इस पक्षी के सर पर भी दाज होता है इसकी बजल से इसको ऐसा नाम दिया गया है प्राउन पिजल, पिजल की प्रजाती में सब से खुद्शूरत दिखने वाला पक्षी है जिसकी वज़व से इसके प्रिंग उफ बिजन की पहा जाता है दीने और हरके बुए रंग के इस बिजन की आंगे लाग होती है तो इसको और भी जादा आकर्श कंगा देती है ताथ ही इसके पंखों में अलग अलग रंग होते है जो इसको दूसरे पक्षियों से काफी अलग कर देता है ये पक्षि जादा तर न्यू किनी और उसके आसपास के शेत्रों में पाया जाता है इन जगों पर आप इस खास ग्राउंड विजिन को आसानी से देख सकते है नमबर टू ग्रीन पीफ वहाँ हम अपने राश्ट्रि पक्षी बोर को कैसे गुर सकते है तो भी दुनिया की सबसे सुंदर पक्षियों में से एक है जिसकी तंगया अब धीरे धीरे काम होती जा रही है और इसका कारम है इसके सुंदर पंटों की पांके द्यमार आपने लोर के ज़्यादा तर्भी ये रंगे देखा होगा लेकिस तपेद और घरे रंगा भी एक तरह का बोर होता है जो देखने में काफी सुन्दर रखता है घरे रंगा बोर साउट इस एशिया में पाया जाता है ये देखने में पूरी तरब भरे रंगा होता है और काफी सुन्डर दिखता है इतना Amazing Sécritory Birds का नाम आना काफी सरूरी है क्योंकि इसके नाम के साथ ही ये बक्षी दिखता भी थोड़ा अलग है Sécritory Birds को खिला क्मीज भी कहा जाता है और ऐसे लिए क्योंकि ये गिंग होता तो खार दे सकते है अगर गौर किया चाहे तो Sécritory Birds का आदा शरीर बास की तरह और आदा शरीर सारस की तरह दिखाई देता है इनका शरीर भूरे रंग का होता है और पंक काले और सफेद रंग के होते है सभी पक्षियों में इस पक्षी के पैर सबसे लंबे होने के साथ साथ काफी अजीब ही होते है इनके पैरों को देख कर लगता है जैसे इनोंने लंबे काले मों से पैर रखे हो जिसकी वज़रती हिटर के वक्ष ऐसे लगते है जैसे कोई मॉडल फूरे आटिट्यूद में चलती हुई आ रही हो तो आज आपने देखी दुम्या की दस सबसे अनोखे पक्षी इन सब पक्षियों में आपको कौन सा पक्षी सबसे सुन्दर और अनोखर लगा हमें कॉमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो अच्छे लगी हो तो इसको लाइक करे चानल को सब्सक्राइब जरूर करे और बेल आइपन को हिट करे ताकि ऐसी इंट्रेस्टिंग और इंटो में के भीडियों में आपक्षी